हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. I am Sandeep, welcome to CSC circle. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे यूपीएससी 2020 टेस्ट सीरीज और ये vision IAS की टेस्ट सीरीज है, ठीक है। और ये टेस्ट नंबर थर्टी थर्टी टू है, ठीक है। थर्टी टू का सेकेंड पार्ट, इसका फर्स्ट पार्ट हम लोगों ने सॉल्व कर लिया है। और vision के जितने जो आ, हमारे ट्वेंटी फोर से स्टार्ट है फुल जीएस के टेस्ट, ठीक है, और थर्टी वन तक हमने अभी तक सॉल्व कर लिए हैं, थर्टी टू चल रहा है हमारा। अगर आप लोगों ने जिसने भी नहीं देखे हैं तो वो मैंने उसकी playlist बना दी है, आप मेरे यूट्यूब चैनल के playlist में जाके आप देख सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। और इसकी पीडीएफ को आप लोग ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए, उसका लिंक मैंने नीचे दे दिया है, जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और इसका सोल्यूशन एक बार पढ़ ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि अगर इसका सोल्यूशन पढ़ लेंगे तो आप एग्ज़ाम हॉल में कंफर्टेबल फील करेंगे, क्योंकि अगर वहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आता है, अगर हमारा पढ़ा हुआ होता है तो हम लोग उसको टैकल करके ले जाते हैं, ठीक है, उसे अटैम्प्ट कर लेते हैं। तो उसको एक बार पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उतना ज़्यादा मैं डिस्कस यहाँ नहीं कर पाऊँगा, उतना ज़्यादा डिस्कस कर लूँगा करूँगा तो यहाँ पे लगभग लगभग चार घंटे टाइम आप लोगों का वेस्ट हो जाएगा। तो मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, आप लोग उसको एक बार पढ़ लीजिएगा और जितना हो सकेगा मैं यहाँ डिस्कस कर लूँगा, ठीक है। क्योंकि यूपीएससी वालों के लिए वैसे भी टाइम बहुत ही कम होता है, उन लोगों को टाइम की ज़रूरत होती है, तो इसीलिए मैंने ये थोड़ा सा आप लोग देख लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं फिफ्टी वन क्वेश्चन नंबर पर। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं। तो फर्स्ट दिया अम्ल दिए गए हैं, उनके स्रोत दिए गए हैं। तो ऑक्सैलिक अम्ल तो ये टमाटर दिया गया है, और तुम्हारा लैक्टिक अम्ल की बात करें तो नींबू है, साइट्रिक अम्ल दही है और एसिटिक अम्ल सिरका है। तो देखो ये तुमको जो ऑक्सैलिक अम्ल है ये तो टमाटर में पाया जाता है, ठीक है, और एसिटिक अम्ल ये भी तो ये सिरका में होता है, तो ये दोनों तो हमारे सुमेलित हैं। लेकिन जो ये लैक्टिक अम्ल होता है ये आपको दही में देखने को मिलता है और साइट्रिक अम्ल नींबू में होता है, तो ये दोनों सुमेलित नहीं है। तो हमारा ए वन और फोर्थ सही हो गया, स्टेटमेंट सी हमारा सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि जैविक अपशिष्ट को जैव हाइड्रोजन जैविक अपशिष्ट को जैव हाइड्रोजन में बदलने वाली प्रक्रिया डार्क फर्मेंटेशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति और अनुपस्थिति दोनों में हो सकता है। सेकेंड है कृषि एवं खाद्य अपशिष्ट का आदान सामग्री के रूप में उपयोग किया जा सकता है। देखो तो सेकेंड तो सही है, क्योंकि कृषि अपशिष्ट जो होता है उसी से हम बायोडीजल बनाते हैं, ठीक है, जो नई टेक्नोलॉजी खोजी गई है, जो कूड़ा कचरा निकलता है इससे हम लोग जो है बायोडीजल बनाते हैं। लेकिन जो ये कहा गया ऑक्सीजन की उपस्थिति, तो ये जो है डार्क फर्मेंटेशन है, तो डार्क से अंधेरे से ही मतलब मालूम पड़ता है, तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति मालूम हो रही है, तो अनुपस्थिति में नहीं, मतलब उपस्थिति में नहीं होता है, अनुपस्थिति में होता है। ऑक्सीजन जहाँ उप उपस्थित नहीं होती वहाँ ये डार्क फर्मेंटेशन क्रिया होती है, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा गलत हो गया, सेकेंड सही है, तो बी ऑप्शन सही हो जाता है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं कि प्रथम सहस्राब्दी ईस्वी के पूर्वार्ध में हुए घटनाक्रमों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि अलवर और नैनार ब्राह्मणवादी धर्म में प्रचलित कठोर जाति व्यवस्था के प्रति अनुक्रिया अनुक्रिया स्वरूप उभरते थे। सेकंड है अलवर और नैनार नैनारों ने जैन धर्म और बौद्ध धर्म की तपस्या का समर्थन किया है। तो देखो ये सेकंड ये गलत हमारा स्टेटमेंट है, क्योंकि अलवर और नैनार जो जो ये नैनार थे ये शैव शैव प्रवर्तक थे और ये जो अलवर थे ये वैष्णव के ये वैष्णव संप्रदाय को मानते थे, ठीक है। तो ये लोग जो है इनकी ये कठोर तपस्या पर विशेष बल नहीं देते थे, इनका ये इन्होंने विरोध किया है। उन्होंने व्यक्तिगत के बारे में बात की है कि मतलब ईश्वर के प्रति व्यक्तिगत समर्पण के बारे में ये लोग बात करते हैं, उसी के बारे में उपदेश देते हैं। तो ये सेकेंड इसमें गलत है और फर्स्ट में ये सही है, क्योंकि अलवर और नैनार जो थे तो हमारे ये देखने को मिलेगा कि ब्राह्मणवादी धर्म से प्रचलित कठोर जो जाति व्यवस्था था उसका विरोध करते थे, ठीक है। तो ये फर्स्ट हमारा सही हो जाता है इसमें ए ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी फोर क्वेश्चन नंबर, इसमें वायुमंडल में हाइड्रोक्सीकरण जो होते हैं उनकी भूमिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि इनकी उच्च ऑक्सीजन क्षमता होती है जो ग्रीन हाउस गैसों का सांद्रण कम करने में सहायता करते हैं। सेकंड है इनमें वायुमंडल में जीवाणुओं और विषाणुओं को मारने की मारने में सहायता मिलती है। तो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, क्योंकि जो वायुमंडल में जीवाणु और वायरस होते हैं उन्हें मारने में जो ये सहायता करते हैं जो हाइड्रोक्सिल कण होते हैं, ठीक है। और ये जो उच्च ऑक्सीजन की क्षमता होती है इनमें, और ये ग्रीन हाउस गैस है जैसे मीथेन और ओजोन हैं, इनको जो है मतलब कम करने में ये मतलब सहायता, इनका सांद्रण कम करने में भी सहायता करते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हो गए, तो हमारा ऑप्शन सी सही है, एक और दो दोनों, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में फास्ट ट्रैक कोर्ट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना केंद्र सरकार के अधि-, अधिकार क्षेत्र में शामिल है। सेकेंड है कि न्यायालयों के सदस्यों पर प्रशासनिक नियंत्रण की अधिकारिता राज्य सरकार में निहित है और इसके लिए न्यायाधीशों की नियुक्ति तदर्थ आधार पर की जाती है जिसे उच्च न्यायालयों द्वारा चुना जाता है। तो देखो थर्ड तो हमारा सही है कि इसके लिए न्यायाधीशों की नियुक्ति तदर्थ न्यायालयों पर की जाती है और इन्हें उच्च न्यायालयों द्वारा नियुक्त किया जाता है। लेकिन ये प्रशासनिक नियंत्रण ये राज्य सरकारों का इस पर नहीं होता है। इसमें जो तुम्हारा हाई कोर्ट देखने को मिलेगा, हाई कोर्ट का प्रशासनिक नियंत्रण होता है, जो ये फास्ट ट्रैक कोर्ट और जो अधीनस्थ न्यायाधि अधिकरण होते हैं इनके दोनों के बारे में, ठीक है। और ये इसकी स्थापना केंद्र सरकार के अधिकार क्षेत्र में नहीं है, ये राज्य सरकार, राज्य सरकार का अधिकार क्षेत्र होता है स्टेट का, ठीक है। और इसी के अंतर्गत जो, जो हाई कोर्ट होता है ये दोनों के अंतर्गत होता है। हाई कोर्ट की सलाह पर इसका जो है राज्य सरकारें फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाती हैं, ठीक है। तो हमारा ये, ये दोनों गलत हो गए और फर्स्ट थर्ड हमारा सही हो गया स्टेटमेंट। तो थर्ड है सी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है, केवल तीन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर, इसमें पशुओं पर परीक्षण नियंत्रण एवं पर्यवेक्षण परियोजनार्थ समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह पशुओं के प्रति क्रूरता का निवारण अधिनियम 1960 के अंतर्गत स्थापित किया गया निकाय है। सेकेंड है कि इस समिति में वैज्ञानिक समुदाय के सदस्य सदस्य नियामकी अधिकारी और पशु कार्यकर्ता शामिल होते हैं। थर्ड है कि यह पशुओं के उपयोग से जुड़े प्रयोगों के संचालन की अनुमति देने वाला एक नोडल प्राधिकार प्राधिकरण है, ठीक है। तो इनके बारे में बात करता है। तो देखो जो ये इसमें कहा गया है कि देखो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे इसके जो ये सही हैं, जो पशुओं पर परीक्षण के नियंत्रण एवं पर्यवेक्षक के प्रयोजार्थ प्रयोजनार्थ समिति है, ठीक है। ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं क्योंकि इसमें जो है ये अधिनियम था जो ये पशु के प्रति क्रूरता निवारण अधिनियम 1960 के अंतर्गत स्थापित किया गया है और वैज्ञानिक समुदाय के सदस्य के साथ साथ नियामकी अधिकारी और पशु कार्यकर्ता भी शामिल हैं इसमें। और ये पशुओं के उपयोग से जुड़े प्रयोगों के संचालन की अनुमति देने वाला एक नोडल प्राधिकरण प्राधिकरण है, ठीक है। और इसमें सत्रह सदस्य होते हैं, ठीक है। इस समिति में प्लस एक अध्यक्ष होता है जो सचिव सचिव होता है इसका, वही इसकी अध्यक्षता करता है। तो हमारा ये तीनों सही हो जाते हैं स्टेटमेंट, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो गया इसका, एक दो तीन। नेक्स्ट है साइट्स के बारे में बताना है, C I T double I S, ठीक है। नौ परिवर्तन एकीकरण स्थायित्व हेतु शहरों का निवेश कार्यक्रम पहल है, किसकी पहल है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि ये नीति आयोग और संयुक्त राष्ट्र की है पहल है। बी है कि आवास शहरी मन, कार्य मंत्रालय एवं यूरोपीय यूनियन की संघ की ये पहल है। थर्ड सी है कि नीति आयोग और विश्व आर्थिक मंच की पहल है। डी है आवास एवं शहरी मंत्रालय मामलों का मंत्रालय और विश्व बैंक समूह का ये ये पहल है साइट्स के बारे में जो बताता है, ठीक है। तो देखो इसमें ये जो हमारा बी ऑप्शन इसका सही है, जो आवास और शहरी कार्य मंत्रालय एवं यूरोपीय संघ की ये पहल है जो S I T I I S नौ परिवर्तन एकीकरण स्थायित्व हेतु शहरों का निवेश। और ये जो स्मार्ट सिटी का हमारा प्रयोग, जो स्मार्ट सिटी चलाई जा रही थी, स्मार्ट सिटी परियोजना जिसके अंतर्गत शहरों को स्मार्ट बनाया जा रहा था, उसका ही पूरक ये माना जाता है, ठीक है। उसी के अंतर्गत शहरों का विकास किया जाता है इसमें। तो हमारा बी ऑप्शन ये सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि की स्टोन प्रजातियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही कथन है ये बताना है। तो फर्स्ट है कि की स्टोन प्रजातियां सदैव पारिस्थितिकी तंत्र में बहुतायत में पाई जाने वाली प्रजातियां होती हैं। सेकेंड है शाकाहारी जीव की स्टोन प्रजाति नहीं हो सकते, तो ये गलत है, शाकाहारी भी इसमें हो सकते हैं। इसमें देखो पौधों से लगाकर जो कवक तक हैं ये सारे की, की स्टोन प्रजाति हो सकते हैं, क्योंकि जो दक्षिण अफ्रीका में आपको देख मतलब अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आप लोगों को हाथी भी एक की स्टोन प्रजाति के अंतर्गत रखा गया है। तो जीव से लेकर आपको देखने को मिलेगा जो शाकाहारी जीव और मांसाहारी सारे की स्टोन प्रजातियाँ पाई जाती हैं इसमें, ठीक है। और ये जो बहुतायत में कहा गया है तो ये ज़रूरी नहीं है कि बहुतायत में पाई जाएँ जो की स्टोन प्रजातियाँ होती हैं, ठीक है, क्योंकि ये एक पारिस्थितिकी तंत्र का एक आधार होती हैं और इसके अगर जो ये की स्टोन प्रजातियाँ विलुप्त हो जाएं या ख़त्म हो जाएं तो उसकी कोई जगह नहीं ले सकता। ये खाद्य श्रृंखला में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं, ठीक है। अगर ये की स्टोन प्रजातियाँ ख़त्म हो जाती हैं तो उन पर जो जीवित रहते हैं जीव तो उनकी प्रजातियां भी नष्ट होने लगती, इसीलिए इनको की स्टोन प्रजातियां बोलते हैं और इसी को इसीलिए जो है पारिस्थितिकी तंत्र का एक मतलब आधार बोला जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रख सकते हैं, ये वाला की स्टोन प्रजातियों वाला, ये मतलब दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हो गए तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 59, इसमें राष्ट्रपति पद के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिएगा। तो ये बताना है। तो फर्स्ट है कि भारत में राष्ट्रपति चुनाव के लिए प्रॉक्सी वोटिंग की अनुमति नहीं है। सेकंड है कि राष्ट्रपति के निर्वाचन से उत्पन्न सशक्त सशक्त सभी शंकाओं और विवादों की जांच और विनिश्चय उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाएगा। थर्ड है कि राजनीतिक दल अपने सदस्यों को चुनाव में एक विशेष रीति से मतदान करने के लिए कोई भी निर्देश या व्हिप जारी कर सकते हैं। तो इसमें देखो ये प्रॉक्सी वेट का जो वोट कहा गया है तो उसकी अनुमति नहीं है, तो ये तो हमारा सही हो गया। तो कि राष्ट्रपति के राष्ट्रपति के निर्वाचन से उत्पन्न सशक्त और सभी शंकाओं विवादों की जांच और विनिश्चय करने का जो विनिश्चय उच्चतम न्यायालय द्वारा किया जाता है, तो ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है। लेकिन ये थर्ड गलत है क्योंकि इसमें जो मतदाता होता है वो पार्टी व्हिप इसमें जारी नहीं कर सकते हैं, ये जो राजनीतिक दल होते हैं, क्योंकि ये राष्ट्रपति के चुनाव में स्वतंत्र होता है जो सदस्य होता है, ठीक है। तो ये गलत हो गया हमारा स्टेटमेंट। तो हमारा इसमें एक और दो सही, ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है इसका, ठीक है, एक और दो। नेक्स्ट है हमारा कि शाही परिवार में जन्मी एक महिला नेत्री ऑक्सफोर्ड से शिक्षित 1918 में भारत लौटी और महात्मा गांधी के कार्यों में शिक्षाओं की ओर आकर्षित हुई। कालांतर में वे उनकी सचिव बनी। उन्होंने नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। वे स्वतंत्र भारत की प्रथम स्वास्थ्य मंत्री बनी। 1950 में उन्होंने विश्व स्वास्थ्य सभा का सभा का अध्यक्ष चुना गया और उन्होंने वे पद संभालने वाली प्रथम महिला भारत प्रथम एशियाई बनी, ठीक है, बनने वाली प्रथम महिला और प्रथम एशियाई बनी थी, ठीक है। तो इनके बारे में बताना है कि जो ये बीसवीं सदी की निम्नलिखित में से किस महिला प्रसिद्ध महिला का वर्णन किया गया है, तो किसके बारे में है ये, तो देख लेते हैं। ए ऑप्शन है कि विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में कहा गया है, या राजकुमारी अमृत कौर, सरोजिनी नायडू या भी, भी मैडम भिकाजी कामा। तो देखो ये बी ऑप्शन इसका सही हो जाता है क्योंकि ये राजकुमारी अमृत कौर जो है ये शाही परिवार में जन्मी थी और इन्हीं के बारे में ये बताया गया है, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट में है सिक्सटी वन क्वेश्चन नंबर, इसमें निम्नलिखित नदियों में से कौन सी हिंदुकुश हिमालय के क्षेत्र में अपवाहित होती हैं? तो फर्स्ट है कि अमू दरिया, सेकंड है कि ब्रह्मपुत्र इरावती, थर्ड है मेकांग, फोर्थ है। तो ये चारों जो नदियां आपको देखने को मिलेंगी, ये चारों नदियां जो हैं ये हिंदुकुश हिमालय के क्षेत्र से ही प्रवाहित होकर आती हैं, ठीक है। तो इन चारों का तो हमारा डी ऑप्शन इसमें सही हो जाता है, एक दो तीन चार, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किन पदधारकों को पदच्युत करने में संसद की भूमिका होती है? तो फर्स्ट ऑप्शन फर्स्ट है कि भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त। सेकेंड है कि भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। थर्ड है कि भारत का महान्यायाधीश और फोर्थ है कि मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष। तो देखो इसमें ये जो फर्स्ट और सेकेंड भारत का मुख्य निर्वाचन आयुक्त और नियंत्रक महालेखा परीक्षक, इसको महाभियोग द्वारा ही हटाया जा सकता है। तो ये महाभियोग की प्रक्रिया आपको संसद में देखने को मिलती है, ठीक है। तो इनको तो आ, इनके लिए तो प्रोविज़न किया गया, लेकिन ये जो महान्यायवादी इसे राष्ट्रपति द्वारा और महाराज्य महा मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को राष्ट्रपति के द्वारा पदच्युत किया जा सकता है, ठीक है। तो ये दोनों हमारे मतलब फर्स्ट और सेकंड इसमें सही हैं और फोर्थ थर्ड गलत हैं, ठीक है। तो हमारा ए एक और दो सही हो गया, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है कि विभिन्न ब्रिटिश विस्तारवादी और समेकनवादी सिद्धांत सिद्धांतों या नीतियों के संदर्भ में पाउंड रिजर्व नीति के संदर्भ में गवर्नर जनरलों और वायसरायों में से किससे संबंधित थी? तो जो पाउंड रिजर्व रणनीति थी इसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा वेलेजली, ठीक है। बी है ऑप्शन की लॉर्ड डलहौजी, सी है लॉर्ड ऑकलैंड और डी है लॉर्ड लिटन। तो जो ये हमको पाउंड समय पाउंड रिजर्व की नीति के संदर्भ में बात करें तो ये देखने को मिलता है हमको जो डी ऑप्शन है ये सही है, लॉर्ड लिटन के बारे में। इन्होंने ही ये पाउंड रिजर्व नीति की स्थापना की थी। इसका उद्देश्य क्या था कि मतलब वैज्ञानिक सीमाओं को प्राप्त करना और प्रभावित जो क्षेत्र थे उनकी सुरक्षा करना, ये मतलब इस पाउंड रिजर्व नीति की का उद्देश्य मुख्य था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी फोर क्वेश्चन नंबर, इसमें निम्न निर्यात के लिए व्यापार अवसंरचना योजना के बारे में मतलब टी आई ई एस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह केंद्र और राज्य सरकारों की एजेंसियों को निर्यात की वृद्धि के लिए उचित अवसंरचना तैयार करने में सहायता प्रदान करती है। सेकेंड है कि इस योजना व्यापार यह योजना व्यापार अनुपालन के लिए पादप स्वच्छता और तकनीकी बाधाओं सहित गुणवत्ता और प्रमाणन उपायों को संबोधित करती है। तो इसके जो ये व्यापार अवसंरचना योजना है इसके बारे में बताना है। तो देखो इसकी जो बात करें तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हो जाते हैं, क्योंकि ये जो थी इसकी स्थापना की गई थी जो वित्तीय वर्ष 2017-18 था, ठीक है, 17-18 में इसकी स्थापना की गई थी और इसका उद्देश्य यही था कि ये केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के निर्यात की वृद्धि में उचित अवसंरचना तैयार करने में सहायता करेगी और यह योजना व्यापार अनुपालन के लिए पादप स्वच्छता और तकनीकी बाधाओं सहित गुणवत्ता और प्रमाणन उपयोगों को संबोधित करती है, ठीक है। तो ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है इसका, एक और दो दोनों, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में ई कॉमर्स क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो ई कॉमर्स के बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि ई कॉमर्स में इन्वेंट्री आधारित मॉडलों में स्वचालित मार्ग के अंतर्गत उनचास परसेंट एफ डी I की अनुमति प्राप्त है, ठीक है। सेकेंड है कि यदि कोई मार्केट प्लेस इकाई किसी विक्रेता को अपने प्लेटफॉर्म पर विक्रेता के 25% से अधिक माल को बेचने की अनुमति देती है तो वह एफ डी I प्राप्त करने के अयोग्य हो जाएगी। थर्ड है कि मार्केट प्लेस जो इकाइयों को मार्केट प्लेस इकाइयों को किसी भी विक्रेता किसी भी विक्रेता को कोई भी उत्पाद अनन्य रूप से उसी मार्केट प्लेस पर बेचने के लिए अनुमति नहीं है। तो ये देखो दोनों स्टेटमेंट ये हमारे सही हैं, third and fourth, third and second, ठीक है। लेकिन ये जो इन्वेंट्री बेस्ड आधारित मॉडलों को स्वचालित मार्ग से एफडीआई की बात करें तो ये उनचास परसेंट नहीं हंड्रेड परसेंट एफडीआई की अनुमति प्राप्त है, ठीक है। तो हमारे दो और तीन स्टेटमेंट सही हो जाते हैं, तो बी ऑप्शन हमारा सही है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सिक्सटी सिक्स, इसमें जीएसटी जीएसटी परिषद के संदर्भ में बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट है कि यह वस्तु और सेवा कर से संबंधित मुद्दों पर संघ और राज्य की अनुशंसा करने वाली संवैधानिक निकाय है। सेकंड है कि इसका अध्यक्ष केंद्रीय वित्त मंत्री होता है। थर्ड सी है कि परिषद के निर्यात परिषद के निर्णय उपस्थित और मतदान करने परिषद के जो निर्णय होते हैं वो उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के साधारण बहुमत से लिए जाते हैं। डी ऑप्शन है कि यह वह तिथि अनुशंसित करता है जिस तिथि पर पेट्रोल और प्राकृतिक गैसों पर वस्तु और सेवा कर लगाया जाता है। तो देखो इसमें ये सी ऑप्शन गलत है और ये सारे हमारे ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं, क्योंकि इसका अध्यक्ष वित्त मंत्री होता है और प्राकृतिक जो वस्तुएं ये वह तिथि होती है जिस पर जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस वस्तु और सेवा कर लगाया जाता है, ठीक है। और ये राज्य और संघ और राज्यों की मुद्दों की अनुशंसा भी करता है। ये संवैधानिक निकाय है क्योंकि इसे आर्टिकल टू सेवेंटी नाइन ए के अंतर्गत इसका अमेंडमेंट करके बनाया गया है संवैधानिक निकाय, ठीक है। और इसमें जो ये बताया गया साधारण बहुमत तो नहीं नहीं ये थर्ड बाई फोर्थ बहुमत से इसमें जो भी निर्णय लिए जाते हैं ये थर्ड बाई फोर्थ से लिए जाते हैं, ठीक है। मतलब पचहत्तर परसेंट बहुमत होना चाहिए तभी कोई निर्णय पास होता है। तो हमारा सी ऑप्शन इसमें सही है। नेक्स्ट है कि किसी देश के व्यापार सकल घरेलू उत्पाद अनुपात के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है, इसकी गणना किसी निश्चित अवधि के निर्यात के मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद से विभाजित करके की जाती है। सेकंड है, यह किसी देश के व्यापार हेतु खुलेपन की मात्रा इंगित करता है। भारत का व्यापार सकल घरेलू उत्पाद अनुपात संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन की तुलना में अधिक है। तो देखो इसमें अधिक है हमारा, क्योंकि जो इसमें देखने को मिलेगा हमारा जो ये अनुपात है ये तिरपन परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। चाइना से अगर बात करें तो ये अड़तीस परसेंट है और अमेरिका में बात करें तो ये अट्ठाईस परसेंट है, ठीक है। और ये जो सेकंड भी सही है क्योंकि किसी भी देश का व्यापार खुलेपन की मात्रा को इंगित करता है, जो ये है देश के व्यापार सकल घरेलू उत्पाद का अनुपात, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, लेकिन ये फर्स्ट वाला गलत है क्योंकि इसकी निश्चित अवधि की लिए आयात और निर्यात दोनों का जो मूल्य है, आयात और निर्यात के मूल्य को सकल घरेलू उत्पाद से विभाजित किया जाता है, ना कि केवल निर्यात से, ठीक है। तो ये गलत हो गया हमारा। तो हमारा दो और तीन स्टेटमेंट सही हो जाता है, ये हमारा ऑप्शन सही है, दो और तीन। नेक्स्ट है कि भारतीय शेयर बाजार के सूचकांकों पर आधारित सेंसेक्स और निफ्टी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो फर्स्ट है Sensex, Sensex Bombay stock exchange पर कारोबार करने वाली शीर्ष 50 कंपनियों का सूचकांक है, जबकि निफ्टी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर कारोबार करने वाली शीर्ष 30 कंपनियों का सूचकांक है। सेकेंड है सेंसेक्स के लिए आधार वर्ष 1978 से 79 है, जबकि निफ्टी के लिए आधार वर्ष उन्नीस सौ पंचानबे है, ठीक है। तो देखो सेकेंड तो सही है, इसका जो आधार वर्ष है जो आपको 1978 से 79 देखा जाता है और इसका उन्नीस सौ पंचानबे देखा जाता है जो निफ्टी का है, ठीक है। और जो ये निफ्टी है इसको 1000 सूचकांक मान के आधार पर इसका इसकी गणना की जाती है, लेकिन जो सेंसेक्स है उसकी 100 के आधार पर की जाती है, ठीक है। और ये फर्स्ट में जो कहा गया है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे कारोबार वाली कंपनियां शीर्ष 50 कंपनियां, तो नहीं नहीं इसमें 30 कंपनियों पे कारोबार किया जाता है, शीर्ष 30 कंपनियों पे। और जो ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है ये 50 कंपनियों की बात करता है, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा गलत हो जाता है और सेकेंड हमारा सही है, तो हमारा सही हो जाता है बी ऑप्शन, इसमें केवल दो ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारा है 69 क्वेश्चन नंबर, इसमें राज्य विधान परिषदों के निर्वाचन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इसमें कहा गया है कि पात्र मतदाता अपने निर्वाचन क्षेत्र के प्रतिनिधि का चुनाव first past the post system के आधार पर करते हैं। सेकंड है शिक्षक निर्वाचक क्षेत्र में कम से कम माध्यमिक या उच्चतर विद्यालय में केवल पूर्णकालिक शिक्षक मतदान करने हेतु पात्र हैं। सेकंड है स्नातक निर्वाचन क्षेत्र वह होता है जिसमें किसी भी मान्यता प्राप्त भारतीय विश्वविद्यालय से स्थान स्नातक या समकक्ष योग्यता रखने वाले लोग मतदान करने हेतु पात्र होते हैं। तो देखो दोनों स्टेटमेंट ये सही हैं, लेकिन ये इसमें first past first past the post system use नहीं होता है जो राज्य विधानसभा के जो निर्वाचन होता है उसके सदस्यों को चुनने के लिए, क्योंकि इसके लिए आपको देखने को मिलेगा जो हमारा होता है जो प्रतिनिधित्व समानुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति होती है उसी के आधार पर एकल संक्रमणीय पति मत द्वारा चुनाव किया जाता है राज्यसभा राज्य विधान परिषद के सदस्यों का, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया, फर्स्ट सेकंड और थर्ड सही है, तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है, 2 और 3। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन में, इसमें कहा गया है कि भारत में ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स मतलब जीवन जीवन सुगमता सूचकांक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि यह नीति आयोग द्वारा तैयार किया जाता है। सेकेंड है यह ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों में रहने वाले मापदंडों के आधार पर राज्यों की रैंक निर्धारित की जाती है। तो देखो इसमें केवल शहरी को शामिल किया गया है, ना कि ग्रामीण को, ठीक है। जो ये ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है और ये नीति आयोग द्वारा तैयार नहीं किया जाता है, ये आपको जो है देखने को मिलेगा जो ये है तुम्हारी आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय हैं, ठीक है, इसी के अंतर्गत जो है इसको तैयार किया जाता है। और इसमें 3 मानक मुख्य रखे गए हैं, जैसे जीवन की गुणवत्ता और आर्थिक क्षमता का आधार और स्थिरता, मतलब स्थिरता की बात करता है, ठीक है। इसके अंतर्गत 50 सूचकांक और इसमें इसी के अंतर्गत सम्मिलित करेंगे हैं इन 3 मापदंडों के अंतर्गत, उसी के आधार पर निर्धारित किया जाता है जीवन सुगमता सूचकांक, ठीक है। तो इसमें हमारे कोई भी ऑप्शन ये स्टेटमेंट सही नहीं है, तो डी ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि अर्थव्यवस्था के संदर्भ में भारत में डिस्काउंट एज फाइनेंस हाउस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर कीजिए।
तो फर्स्ट है कि विभिन्न अल्पकालिक प्रतिभूतियों में व्यापार करने के लिए वाणिज्यिक उधारकर्ताओं और उधारकर्ताओं के बीच मध्य मध्यस्थ के रूप में कार्य करता है। सेकंड है, यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और वित्तीय संस्थानों के सहयोग से स्थापित किया जाता है। तो देखो ये जो फाइनेंस डिस्काउंट एंड फाइनेंस के बारे में अगर हम बात करें तो ये दोनों हमारे स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो जाता है क्योंकि जो है यह भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को वित्तीय संस्थानों के सहयोग के लिए स्थापित किया जाता है और यह विभिन्न अल्पकालिक प्रतिभूतियों में व्यापार करने के लिए वाणिज्यिक उधारकर्ताओं और उधारकर्ताओं के बीच मध्यस्थता का कार्य करता है। इसकी स्थापना आरबीआई द्वारा उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है तो हमारा सेवेंटी टू क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि संसदीय प्रणाली अध्यक्षात्मक अध्यक्षात्मक प्रणाली की तुलना में अधिक उत्तरदायी सरकार सुनिश्चित करती है। सेकेंड है, भारत में मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी है। तो देखो ये संसद के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है, ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, क्योंकि संसद में तो आपको शामिल किया गया है। भारतीय संसद में देखो लोकसभा है, राज्यसभा है और राष्ट्रपति का जो है वो तीनों मिलकर संसद का निर्माण करती हैं, तो संसद के प्रति कैसे हो सकती हैं, तो ये लोकसभा के प्रति हैं, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो जाता है और पहला वाला सही है क्योंकि जो संसदीय प्रणाली है अध्यक्षात्मक प्रणाली की तुलना में अधिक उत्तरदायी सरकार होती है, लेकिन स्थिर नहीं होती है, अस्थिर सरकार मानी जाती है ये। अध्यक्षात्मक प्रणाली में जो सरकार होती है वो स्थिर सरकार मानी जाती है, बहुत मतलब स्थायी मानी जाती है। तो ये एक दोष है, लेकिन ये उत्तरदायी होती है क्योंकि जनता के प्रति ये प्रतिनिधि चुने जाते हैं, तो जनता के प्रति इनका उत्तरदायित्व होता है। तो ए ऑप्शन सही हो जाता है इसका। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सी हाल ही में सुर्खियों में रहे, निम्नलिखित में से कौन सा हाल ही में सुर्खियों में रहे सॉलिडेटरी सॉलिडेरिटी ट्रायल का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है। तो सॉलिडेरिटी ट्रायल के बारे में बताना है। तो फर्स्ट है कि बलात्कार बलात्कार के किशोर दोषियों के लिए उदार विचार उदार विचारण हेतु एक अदालत आंदोलन है। सेकेंड है कि कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध प्रभावी दवा निर्धारित करने की एक पहल है। सी है कि यह विकसित अर्थव्यवस्थाओं के विकास के लिए कम उत्सर्जन का मार्ग अपनाने के लिए एक अभियान है। और डी ऑप्शन है कि यह संघर्ष क्षेत्र में मानवीय संकट से राहत दिलाने के लिए संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में एक पहल है। तो देखो ये बी ऑप्शन इसका सही है क्योंकि जो ये कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध प्रभावी दवा का निर्धारण करने के लिए एक ये पहल है। इसमें चार दवाओं को जो है डब्ल्यू एच ओ ने मान्यता दी है, ठीक है, उन्हीं के विकास के बारे में बात करता है, ठीक है। ये जो हमारा चलाया गया है सॉलिडेटरी ट्रायल, ठीक है। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इसे नाटकीय अकादमी द्वारा उन्नीस सौ उनसठ में अपनी एक संगठक इकाई के रूप में स्थापित किया गया था। सेकेंड है, यह छात्रों को रंगमंच के सभी पहलुओं में प्रशिक्षित करता है एवं डिप्लोमा प्रदान करता है, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट इसके संदर्भ में सही है, सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, जो ये नाटकी राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के बारे में बात करता है। नेक्स्ट है हमारा सेवेंटी फाइव क्वेश्चन नंबर, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स में क्वांटम डॉट्स का महत्व बढ़ता जा रहा है। क्वांटम डॉट्स क्या है? तो ये नैनो पैमाने के कृत्रिम क्रिस्टल हैं जो इलेक्ट्रॉनों का परिवहन कर सकते हैं। सेकेंड है क्वांटम डॉट डॉट्स एक प्रकार एक ही समय में दो क्वांटम अवस्थाओं को प्रदर्शित करने में सक्षम अपारमाणविक कण हैं। सेकेंड है कि ये ऐसे प्राथमिक कण हैं जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जैसे विभिन्न अपारमाणविक कणों का निर्माण करते हैं। डी ऑप्शन है कि इसे इलेक्ट्रॉनिक निर्माण के उपयोग में किए जाने वाले rare earth dope material platform के समूह को संदर्भित करता है। तो देखो इसमें ये फर्स्ट ऑप्शन सही है, ये ये नैनो ये नैनो पैमाने के कृत्रिम क्रिस्टल हैं जो इलेक्ट्रॉनों का परिवहन कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में ये जो बात करती है जो क्वांटम डॉट्स हैं, इन्हीं का जो है ये क्वांटम डॉट्स है सर्वोत्तम इसका वर्णन करता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं कि भारत में निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें यूरेनियम का प्रमाणित भंडार है, तो इसके बारे में बताना है। फर्स्ट है कि जादू जादूगोंडा की खाने, ठीक है। सेकेंड है अरावली की श्रेणी, कुडप्पा बेसिन और महादेव बेसिन। तो ये चारों जो चारों की चारों हैं इसमें आपको यूरेनियम के प्रमाणित भंडार देखने को मिलते हैं। तो ये ये ऑप्शन ए सही हो जाता है। ये जादूगोंडा की जो खाने हैं ये आपको देखने को मिलेंगी जो झारखंड है यहाँ देखने को मिलती हैं, ठीक है। और ये अरावली जो है, ये अरावली की श्रेणी ये राजस्थान में है, ये यूरेनियम के भंडार हैं। और ये कुडप्पा आंध्र प्रदेश में आपको देखने को मिलेंगे और महादेव जो है ये मेघालय में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है सेवेंटी सेवन क्वेश्चन, इसमें निम्नलिखित में से कौन वैश्विक समुद्री ऊर्जा दक्षता भागीदारी के संदर्भ में सही है, तो ये बताना है। फर्स्ट है कि इसे संयुक्त राष्ट्र संघ कार्यक्रम और अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संघ द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया है। सेकेंड है इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय नौ परिवहन से उत्सर्जित ग्रीन हाउस गैस की मात्रा को कम करना है, तो इसके बारे में बताना है। तो देखो ये दोनों स्टेटमेंट जो हैं ये सही हैं, जो वैश्विक समुद्री ऊर्जा दक्षता भागीदारी के संदर्भ में, ठीक है। तो ये हमारा सी ऑप्शन सही हो जाता है इसका, एक और दो। नेक्स्ट है कि हमारा सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया है कि यह बिहार की छड़ कठपुतली का पारंपरिक रूप है। इसमें शैली इसमें शैली में कठपुतलियाँ काष्ठ निर्मित होती हैं। पश्चिम बंगाल और उड़ीसा की पारंपरिक छड़ी कठपुतलियों कठपुतलियों के विपरीत ये कठपुतलियाँ एक टुकड़े में होती हैं और इनमें कोई जोड़ नहीं होता है, अतः इनका संचालन अन्य छड़ पुतलियों से भिन्न होता है और इनके लिए अत्यधिक निपुणता की आवश्यकता होती है। तो ये किस किस कठपुतली की शैली के बारे में बताया गया है, तो ये बताना है। तो देखो इसमें क्या है कि पुत्तन नाच कठपुतली या गोमेटा कठपुतली है, यमपुरी है और कठपुतली है इसके बारे में। तो देखो ये जो हमारी शैली है आपको यमपुरी ये देखने को मिलेगी, इसके बारे में ये बताया गया है, ठीक है। इसी के बारे में पूरा वर्णन किया गया है कि ये मतलब बहुत विशिष्ट होती है, इसमें जोड़ भी नहीं होते हैं और इसका संचालन बहुत ही निपुणता की आवश्यकता होती है ऐसी मतलब उसके लिए। और ये पुत्तन नाच की बात करें तो ये पश्चिम बंगाल में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। गोयम और ये जो गोयम्बे एट्टा है ये आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा और कठपुतली है ये आपको राजस्थान में देखने को मिलेगी, ठीक है। और ये आपको यमपुरी तो बिहार में आपकी देखने को मिलेगी, बिहार के बारे में बता दिया गया है। नेक्स्ट है कि 79 क्वेश्चन नंबर, इसमें कार्टेज प्रणाली भारतीय समुद्रों में परिचालित नौसैनिक व्यापार नीति के को संदर्भित करती है। निम्नलिखित में से किस यूरोपीय शक्ति ने कार्टेज प्रणाली प्रारंभ की थी? तो ए ऑप्शन है डच, बी है ब्रिटिश, सी है पुर्तगाली और डी है फ्रांसीसी। तो देखो ये सी ऑप्शन सही है, ये पुर्तगालियों ने कार्टेज प्रणाली शुरू की थी। यह एक प्रकार का जो हिंद महासागर में आपको देखने को मिलेगा, जो व्यापार, अगर कोई व्यापारी व्यापार करता है तो उसको एक मतलब पास या टोकन के रूप में जाना जाता था। अगर ये पास इन पुर्तगालियों से वो जहाज व्यापारी नहीं लेते थे तो वो अप, अगर अपना व्यापार करने के लिए समुद्र जो हिंद महासागर वाले क्षेत्र में अपना जहाज़ उतारते थे तो ये लोग अपने कब्जे में ले लेते थे और उसको सारा माल भी जब्त कर लेते थे, ठीक है, और उनको गुलाम भी बना लेते थे। तो ये एक मतलब प्रकार का है। इसमें क्या था कि इस ये पास जो है अगर हिंद महासागर से आपको गुजर के जाना है, ठीक है, मतलब उसे पार करके जाना है तो ये पास लेना ही पड़ता था, ठीक है। ये इन्होंने बनाया था क्योंकि इनको ये ब्लू नील पॉलिसी इनकी इन्होंने बना रखी कि इनकी नौसेना बहुत मजबूत थी। इवन यहाँ तक था कि जब मक्का को जाना था इनको, सऊदी अरब में जो मक्का है, मक्का मदीना, वहाँ जाना था अकबर को, तो उन्हों उनको भी ये पास लेना पड़ा था पुर्तगालियों से। इतनी मतलब ये पावरफुल थे नौसेना में। नेक्स्ट है कि विभिन्न प्रकार की राजनीतिक व्यवस्थाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है कि संवैधानिक राजतंत्र में संविधान प्रतीकात्मक दस्तावेज के रूप में कार्य करता है, जबकि वास्तविक शक्ति सम्राट में निहित होती है। सेकेंड है कि कुलीन सरकार एक रूप में है, कुलीन सरकार एक रूप में है जिसमें सभी शक्तियाँ कुछ लोगों के हाथ में हैं या समाज के भीतर प्रमुख समूह के हाथों में केंद्रित रहती हैं। तो सेकेंड तो सही है क्योंकि ये कुलीन तंत्र होते थे, जो धनाढ्य वर्ग होते थे या शिक्षित वर्ग होते थे, उन्हीं के हाथों में ये शक्तियाँ केंद्रित होती थी। और ये जो संवैधानिक तंत्र के बारे में बताया गया तो ये गलत है क्योंकि जो तुमको प्रधानमंत्री के बारे में जो बताया गया है तो ये प्रतीकात्मक, तो ये जो होता था, जो राजतंत्र जो राजा होता था उसे प्रतीकात्मक माना जाता था। और जो उसका मतलब देखा जाए अगर मुख्य शक्ति वास्तविक शक्ति अगर की बात करें तो ये पीएम में हुआ करती थी, मतलब प्रधानमंत्री में हुआ करती थी। जैसे वर्तमान का आप देख सकते हैं जो ब्रिटेन में जो शासन चलता है कि नाम प्रमुख का राजा होता है और उसके बाद प्रधानमंत्री बहुत पावरफुल होता है वहाँ पे, ठीक है। तो ये देख सकते हैं। तो इसमें जो आपको सेकेंड ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, फर्स्ट गलत है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 81, इसमें भारत में ऐतिहासिक भवनों की शैली के संदर्भ में बताया गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो भवन है, शैली दी गई है, तो उनको मिलान करना है। तो फर्स्ट है कि से कैथेड्रल गोवा ये मतलब गोथिक शैली है और कन्नाट प्लेस जॉर्जिया शैली है और विक्टोरिया टर्मिनल तो नौ गोथिक शैली है। तो ये तीनों सुमेलित हैं, ठीक है, क्योंकि जो ये विक्टोरिया टर्मिनल है ये मुंबई में नौ गोथिक शैली में बना हुआ है, ठीक है। कन्नाट प्लेस दिल्ली में है, ये जॉर्जिया शैली में बना हुआ है और से कैथेड्रल गोवा में स्थित है, ये गोथिक शैली में, ठीक है। तो ये तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हो जाते हैं, तो ये डी ऑप्शन हमारा सही है, एक दो तीन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से कौन से जल क्रांति अभियान के घटक हैं? तो फर्स्ट है जल ग्राम योजना, सेकेंड है कि मॉडल कमान क्षेत्र का विकास और प्रदूषण नियंत्रण जन जागरूकता कार्यक्रम। तो ये जो जो आपको देखने को मिलेंगे चारों के चारों ये घटक जो है जल क्रांति अभियान के हैं। तो ये हमारा डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है जल क्रांति के बारे में। और ये जल क्रांति अभियान जो है इसकी जो इसका जो संचालन है ये केंद्रीय जल संसाधन नदी विकास एवं गंगा संरक्षण मंत्रालय के अंतर्गत किया जाता है। इसकी शुरुआत जो की गई थी पाँच जून दो हज़ार पंद्रह में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो इसके अंतर्गत ये चारों शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट है कि डायरिया उपचार के डायरिया के उपचार हेतु निम्नलिखित में से कौन से उपाय किए जा सकते हैं? तो फर्स्ट है कि ओरल डिहाइड्रेशन सॉल्ट विलयन का पुनर्जलीकरण, सेकंड है जिंक युक्त पूरक आहार देना और अंतःशिरीय तरल पदार्थों का पुनर्जलीकरण। तो ये तीनों जो है ये सही है स्टेटमेंट, क्योंकि जो डायरिया के उपचार के लिए ये उपयुक्त हैं और इसके साथ साथ पोषक पोषक भोजन भी इसमें शामिल किया गया है कि मतलब पोषक युक्त भोजन भी उस डायरिया के पेशेंट को दिया जाए ताकि डायरिया को एलिमिनेट किया जा सकता है, उस मतलब कुपोषण से उसे बाहर निकाला जा सकता है। तो डी ऑप्शन सही हो गया, एक दो और तीन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एटी फोर क्वेश्चन नंबर, इसमें कहा गया कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट है कि मानव कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया और केंद्रक दो ऐसे अंग होते हैं जिसमें डीएनए पाया जाता है। सेकेंड है माइटोकॉन्ड्रिया रिप्लेसमेंट थेरेपी में कोशिका का निषेचन मृत कोशिका से दाता कोशिका में नाभिक के स्थानांतरण के पश्चात होता है। तो ये गलत है, ये देखो पश्चात या पूर्व दोनों स्थितियों में किया जा सकता है जो mitochondrial replacement mitochondria replacement therapy में, ठीक है, जो ये बताया गया। तो उसके पश्चात या मतलब मृत कोशिका से दाता कोशिका में नाभिक के स्थानांतरण के पश्चात या मतलब पूर्व दोनों स्थितियों में किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया और ये फर्स्ट वाला सही है क्योंकि मानव कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया केंद्रक दोनों में डीएनए पाया जाता है, तो हमारा ए ऑप्शन सही हो जाता है, केवल एक। नेक्स्ट है कि 85 इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है पुस्तक और लेखक दिए गए हैं तो उनका बताना है। तो high east high caste women, high caste Hindu women, तो Ishwar Chandra Vidyasagar, a nation a nation in the making तो सुरेंद्र बनर्जी, और थर्ड है कि पाथेर दाबी तो सचिन सन्याल। तो देखो ये सेकेंड तो हमारा सुमेलित है कि जो a nation in the making ये सुरेंद्र बनर्जी ने पुस्तक लिखी थी, लेकिन जो ये फर्स्ट वाले में कहा गया हाई कास्ट हिंदू वुमेन, तो इनके बारे में अगर हम बात करें तो इसकी रचना पंडित रमाबाई ने की थी, ठीक है, पंडित रमाबाई ने की थी। और ये पाथे पाथेर दाबी के बारे में बात करें तो सॉरी, तो शरद चंद्र चटर्जी ने इसकी रचना की थी इस पुस्तक की, ठीक है। तो ये दोनों हमारे गलत हो गए और ये सेकेंड स्टेटमेंट हमारा सही है, तो बी ऑप्शन सही हो जाता है। नेक्स्ट है हमारा कि भारत में महालवाड़ी व्यवस्था निम्नलिखित में से किस के व्यक्तित्व से संबंधित है। तो फर्स्ट है कि हाल्ट मैकेंजी, बी है रॉबर्ट मार्टिन और फ्रांसिस हेस्टिंग। तो ये तीनों जो है इससे संबंधित, ये सही सुमेलित हैं, तो डी ऑप्शन सही हो जाता है, क्योंकि महालवाड़ी व्यवस्था को लागू करने में इन तीनों का महत्वपूर्ण योगदान आपको देख सकते हैं। और ये जो महालवाड़ी व्यवस्था थी इसमें क्या है कि पूरे किसानों को जो पूरा गांव होता था उसको एक महाल के रूप में संयुक्त कर दिया जाता था, उनसे संयुक्त रूप से कर लिया जाता था, ठीक है। जो वहाँ का पंच होता था वो पूरे गांव का कर इकट्ठा करता था अपने, और वो फिर इनको अंग्रेज़ों को ये ब्रिटिश सरकार, जो ब्रिटिश भारत की सरकार थी उसको सौंपता था। और ये उत्तर भारत में आपको देखने को मिलेगा, जो संयुक्त प्रांत था, उत्तर संयुक्त प्रांत और एमपी था, पंजाब था, अवध था, आगरा था, इस क्षेत्र में ये लागू थी। और ये जो आपको देखने को मिलेगी 1822 के आसपास लागू की गई थी, ठीक है, उत्तर भारत में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 87, इसमें निम्नलिखित किस संदर्भ में हेलंस्की नियम, हेलंस्की नियम और कंपे कपी कैम्पियोन नियम और बर्लिन नियम प्राय सुर्खियों में रहते हैं। तो जल विभाजक ए ऑप्शन, बी है परमाणु निशस्त्रीकरण, सी है जैव विविधता का संरक्षण और ओजोन संरक्षण, डी ऑप्शन। तो ए ऑप्शन इसका सही है, जो जल विभाजक के बारे में बात करता है। यही जो हेलंस्की नियम है, कैम्पियोन नियम है और बर्लिन नियम है, ये मतलब जो जल विभाजन के बारे में बात करता है कि किसका कितना दायित्व होगा जल पे और किस स्टेट का स्वामित्व होगा जिस स्टेट में वो निकलती है, ठीक है, उन्हीं के सब बारे में ये बात करता है, ठीक है। बर्लिन और कैम्पियोन और हेलेंस्की तीनों ये नियम इन्हीं के बारे में बात करते हैं। जैसे कावेरी जल विवाद था तो उसके बारे में किसका कितना नियंत्रण होगा, कैसे कैसे विभाजन होगा, तो इसी आधार पर जो ये ट्रिब्यूनल होते हैं इन्हीं नियमों के आधार पर जल विभाजन करते हैं, ठीक है। तो ये जल विभाजन से संबंधित है, तो ये सुर्खियों में रहा क्योंकि ये जो हमारे ज़्यादा चर्चा में रहते हैं उसमें सबसे ज़्यादा चर्चा में तो हमारा जल विवाद रहता है जो कावेरी नदी का है हमारा साउथ में, तो उन्हीं के बारे में है। तो ये आप लोग ध्यान रखिए इसमें थोड़ा सा, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन बहुत जल्दी बन जाते हैं, यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन बहुत जल्दी पूछ लेती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इन्हें गैर सरकारी सदस्यों के विधेयक के रूप में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता। सेकेंड है कि ऐसे विधेयक की धारा या अनुसूची में कोई भी संशोधन विशेष बहुमत से निर्णीत किया जा सकता है। थर्ड है कि दोनों सदनों के मध्य किसी भी असहमति की स्थिति में विधेयक पर संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक नहीं की जा सकती। तो ये सही है क्योंकि अगर जो मतलब संविधान संशोधक में कोई गतिरोध हो जाता है दोनों सदनों में तो वो वहीं समाप्त हो जाता है, उस पर कोई संयुक्त बैठक का प्रोविज़न नहीं है। तो ये स्टेटमेंट हमारा थर्ड सही हो जाता है। लेकिन ये सेकेंड में जो कहा गया कि विधेयक की धारा या अनुसूची में कोई भी संशोधन विशेष बहुमत से निर्णित किया जाता है, तो इसमें विशेष बहुमत और साधारण बहुमत से कुछ जो विधेयक होते हैं वो साधारण बहुमत से भी निर्णित किए जाते हैं। जैसे भाषा का मतलब कोई प्रोविज़न हो या कोई देख सकते हैं उसमें संविधान के मतलब वो नियमों में कोई प्रोविज़न करना हो संसद के, तो ये सब मतलब जो होते हैं वो कुछ जो ऐसे होते हैं वो साधारण बहुमत से भी किए जा सकते हैं। और ये जो कहा गया है कि इसमें गैर सरकारी सदस्य के विधेयक के रूप में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, तो ये किया जा सकता है। ये जो संविधान संशोधन विधेयक है ये गैर जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा भी प्रस्तुत किया जा सकता है। तो हमारा ये दोनों गलत हो गए, फर्स्ट एंड सेकंड, लेकिन थर्ड हमारा सही हो जाता है, तो इसका डी ऑप्शन सही है, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में भारत सरकार ने बाजार आसूचना और पूर्व चेतावनी प्रणाली वेब पोर्टल लॉन्च किया है, M E M I E W S, ठीक है। तो इसके संदर्भ में बताना है। तो फर्स्ट है कि बंगाल की खाड़ी में चक्रवातों की पूर्व उत्पत्ति, उनके लैंडफॉल का पता लगाने के लिए। सेकेंड है टमाटर, प्याज और आलू की कीमतों की वास्तविक समय निगरानी करने के लिए। सी है कि बाजार में सभी आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति नियंत्रण करने के लिए। और डी ऑप्शन है कि खुदरा उद्योग ई कॉमर्स की पैठ निर्धारित करने के लिए, ठीक है। तो देखो ये बी ऑप्शन सही है, जो ये लॉन्च किया गया है टमाटर, प्याज, आलू की कीमतों की वास्तविक समय निगरानी के लिए, जो ये लॉन्च किया गया है बाजार सरकार बाजार आसूचना और पूर्व चेतावनी प्रणाली जो लॉन्च की गई, ये वेब पोर्टल है, ठीक है, ताकि उनके जो ज़्यादा ये इनके मूल्य में उतार चढ़ाव होता है उसको स्थिर किया जा सके। नेक्स्ट है कि नाइन्टी क्वेश्चन नंबर, इसमें अंतर्राष्ट्रीय ऋण ऋण सांख्यिकी रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, तो इसके बारे में बताना है कि कौन प्रकाशित करता है। तो फर्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, सेकंड है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और विकास सम्मेलन द्वारा, सी है कि विश्व आर्थिक मंच द्वारा, और डी है विश्व बैंक द्वारा। तो इसका डी ऑप्शन सही है, ये विश्व बैंक द्वारा जो लॉन्च किया जाता है, जो मतलब प्रकाशित की जाती है अंतर्राष्ट्रीय ऋण सांख्यिकी रिपोर्ट, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारत में ध्रुवीय और भूतुल्यांकी उपग्रह प्रेक्षण यान एस एल वी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो फर्स्ट है कि एस एल वी के बारे में, तो फर्स्ट है कि पी एस एल वी चार चरणों वाला प्रेक्षण यान है, जबकि जी एस एल वी तीन चरणों वाला है। सेकेंड है कि वृत्ताकार कक्षाओं में केवल पृथ्वी के परीक्षण करने के करने वाले उपग्रहों का परीक्षण करने के लिए पी एस एल वी का प्रयोग किया जाता है। सेकेंड है कि जबकि ये जबकि S L V G S L V का उपयोग मुख्य रूप से अत्यधिक दीर्घ वृत्ताकार कक्षाओं में संचार उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए किया जाता है। तो देखो ये जो कहा गया कि केवल पृथ्वी के जो पी एस एल वी के बारे में कि ये वृत्ताकार कक्षा में केवल पृथ्वी के परीक्षण करने वाले उपग्रहों का, तो नहीं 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 ये गलत है, क्योंकि ये संचार उपग्रहों को जो है जो पृथ्वी की वृत्ताकार कक्षा और जियो सिंक्रोनाइज है उसमें भी स्थापित किया गया जाता है। क्योंकि 2011 में आपको देखने को मिलेगा जब हमारे पास जी एस एल वी नहीं था तो पी एस एल वी द्वारा कम भार वाले जो उपग्रह होते हैं लगभग 1400 किलोग्राम से तक जो है ये प्रक्षेपित कर सकता है, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया। जो जी सेट आपको देखने को मिला था, जी सेट फिफ्टीन नहीं जी सेट ट्वेल्व जो था आपको देखने को मिला था, ठीक है, वो इसी के ये पी एस एल वी द्वारा ही लॉन्च किया गया था। तो ये हमारा गलत हो गया, सेकेंड स्टेटमेंट फर्स्ट सही है, तो ए ऑप्शन हमारा सही हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में समान मासिक किस्तों यानी ई एम आई के अधीन अधिस्थगन के मामलों में निम्नलिखित में से कौन सही है, कि मतलब जो ईएमआई के बारे में जो इम्प्लीमेंट करने की बात करता है तो ये किस कैसे मतलब उसका क्या मतलब रोल है उसके बारे में बात करता है। तो फर्स्ट है कि भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम उन्नीस सौ चौंतीस में आरबीआई को ऐसा अधिस्थगन आरोपित करने का अधिकार देता है। सेकंड है अधिस्थगन का पालन करना बैंकों के लिए अनिवार्य है, तो ये गलत है, अनिवार्य नहीं है, उनके विवेक पर आधारित है। अगर वो चाहें तो इसको इम्प्लीमेंट कर सकती हैं, नहीं चाहें तो वो नहीं, क्योंकि वो उनके विवेक पर आधारित है। और ये जो आरबीआई का एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस नहीं है, इसमें आपको देखने को मिलेगा जो बैंकिंग विनियमन रेगुलेशन एक्ट आपको देखने को मिलेगा 1949 वाला, ठीक है, उसी के अंतर्गत इसमें किया जाता है, ठीक है, ये रेगुलेशन किया जाता है। तो दोनों स्टेटमेंट ये गलत हो गए, तो हमारा सही पूछा है तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है इसका, ठीक है, क्योंकि दोनों में से दोनों गलत हैं। नेक्स्ट है हमारा 93 क्वेश्चन नंबर, इसमें वेंचर कैपिटल फंड के निवेशक के संदर्भ में बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो फर्स्ट है कि ये फंड सामान्य तौर पे स्टार्टअप और लघु से लेकर मध्यम आकार वाले उद्यमों में निवेश करते हैं। सेकेंड है ये ये फंड प्रायः कंपनियों के निवेश ये फंड प्रायः जिन कंपनियों में निवेश करते हैं उनमें सक्रिय भूमिका निभाते हैं। थर्ड है इन फंडों का इन फंडों का विनियमन जो आरबीआई करता है, तो ये आरबीआई नहीं करता, ये गलत है, ये सेबी करता है, ठीक है, ये सेबी करता है, तो ये गलत हो गया। और ये फर्स्ट और सेकंड सही है क्योंकि ये स्टार्टअप के जो लघु और मध्यम आकार के उद्यम है उनमें निवेश करते हैं और उनमें इनकी सक्रिय भूमिका भी होती है, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट एंड सेकंड सही हो गया, तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से विचार करना है कि मठ दिए गए हैं और इसका स्थान दिया हुआ है कि कौन कहाँ मठ स्थित है। तो बोमडिला सिक्किम और रंगदुम लद्दाख और रूमटेक अरुणाचल प्रदेश। तो देखो ये इसमें सेकेंड सुमेलित है क्योंकि रंगदुम जो मठ है ये लद्दाख में देखने को मिलेगा। और इसको मतलब क्यों मतलब इसमें दिया गया है क्योंकि इसका अभी जो हमारा जो देखने को मिलता है इसको अभी राष्ट्रीय महत्व का दर्जा दिया गया है। जो हमारा होता है भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है इसने इसे अभी जो रंगदुम मठ है लद्दाख का इसको राष्ट्रीय महत्व का दर्जा मतलब स्मारक घोषित किया गया है, इसीलिए न्यूज़ में था। और जो ये तुमको बोमडिला की बात करें तो ये हमारा देखने को मिलेगा, ये अरुणाचल प्रदेश में ये मठ मिलता है, ठीक है, और रूमटेक है ये सिक्किम में मिलता है। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो गए और हमारा सही हो गया केवल बी ऑप्शन, ठीक है, केवल दो सही हो गया। नेक्स्ट है कि नेक्स्ट है कि 95 क्वेश्चन नंबर, इसमें समाचार पत्र अपराध के समाचार पत्र अपराध के लिए प्रोत्साहन अधिनियम 1908 के संदर्भ में बताना है कि कौन सा कथन सही है, ये बताना है। तो फर्स्ट है कि यह लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल के दौरान लागू किया गया था। सेकेंड है इसमें आपत्तिजनक लेख प्रकाशित करने वाले भारत स्थित किसी भी मीडिया हाउस की संपत्ति जब्त करने का प्रावधान था। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। जो हमारा ये था समाचार पत्र अपराध के लिए प्रोत्साहन अधिनियम 1908, ठीक है, क्योंकि ये लॉर्ड मिंटो के द्वितीय काल में लागू किया गया था। तो ये दोनों स्टेटमेंट हमारे सही हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा 96 क्वेश्चन नंबर, इसमें संसद में स्थगन प्रस्ताव के संदर्भ में विचार करना है कि कौन सा कथन सत्य है, ये सत्य नहीं मतलब गलत है, ये बताना है। जो स्थगन प्रस्ताव के बारे में ये देखो जो गलत है, ठीक है, गलत के बारे में बताना है कि ये कौन सा है। तो फर्स्ट है कि यह संसद के दोनों सदनों में लाया जा सकता है, एक ही बैठक में एक से अधिक स्थगन प्रस्ताव लाए जा सकते हैं। थर्ड है कि इसके माध्यम से किसी भी संवैधानिक, किसी भी सांविधिक न्यायाधिकरण या किसी न्यायिक या अर्धन्यायिक कार्य करने वाले सांविधिक प्राधिकरण या किसी अयोग्य के संबंध लंबित कोई मामला सामान्य तौर पर उठाया जा सकता है। तो देखो ये जो कहा गया है स्टेटमेंट, तो ये जो थर्ड में तो ये नहीं उठाया जा सकता, जो ये सांविधिक न्यायाधिकरण है या किसी न्यायिक या अर्धन्यायिक न्यायालय हैं या मतलब प्राधिकरण है, संवैधानिक प्राधिकरण है, उसके अंतर्गत जो लंबित मामला है उसके बारे में संसद में कोई जो है मामला नहीं उठाया जा सकता, तो ये गलत हो गया, ठीक है। और ये कहा गया है कि एक से अधिक एक ही बैठक में स्थगन प्रस्ताव लाए जा सकते हैं, तो ये भी गलत है, एक से अधिक नहीं लाया जा सकता, केवल एक, एक बैठक में केवल एक ही स्थगन प्रस्ताव लाया जा सकता है, ठीक है। और इसमें ये जो कहा गया है कि दोनों सदनों में लाया जा सकता है, तो नहीं नहीं नहीं, ये केवल लोकसभा में लाया जा सकता है, राज्यसभा में ये नहीं लाया जा सकता, ठीक है। तो हमारा स्टेटमेंट ये तीनों गलत हैं, तो सही नहीं पूछा है तो यही है, तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाता है, इसमें कोई भी सही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में सुर्खियों में रहा आइस आइस 360 डिग्री सर्वेक्षण के बारे में बताना है, IEC, ठीक है। तो ये भारतीय परिवारों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण आकलन करने के लिए किए जाने वाला सर्वेक्षण है। बी है कि यह WHO सर्वेक्षण है जो वांछित समग्र लक्ष्यों की प्राप्ति के संबंध में स्वास्थ्य प्रणालियों की प्रगति की निगरानी करने के लिए नीति निर्माताओं हेतु आवश्यक साक्ष्य आधार का निर्माण करता है। सी ऑप्शन है कि यह भारत में बैंकिंग क्षेत्र के समग्र स्वास्थ्य का मापन करने के लिए किया जाने वाला RBI सर्वेक्षण है। और थर्ड डी ऑप्शन है कि यह ध्रुवीय क्षेत्रों में बर्फ़ की चादर की मोटाई का मापन करने के लिए यूरोपीय रिसर्च इन पोलर रीजन द्वारा किया जाने वाला सर्वेक्षण है। तो देखो इसमें ये हमको देखने को मिलेगा ए ऑप्शन सही है, क्योंकि यह जो आयुष के बारे में बात करता है यह भारतीय परिवारों के आर्थिक और सामाजिक कल्याण का आकलन करने के लिए एक सर्वेक्षण किया जाता है किया जाता है, जिससे जो क्या होगा कि इससे हमें बेहतर नीतियों का निर्माण हो सकेगा कि कौन किस कैटेगरी में आता है, कितने लोग जो गरीबी रेखा के नीचे हैं या ऊपर हैं, कितने लोग किस कैटेगरी में आते हैं, तो ये सब मतलब उसके बारे में बेहतर पता चलेगा, तो हम बेहतर जो स्कीमें हैं वो चला सकते हैं उनके लिए। और विनियमन अनुशासन की बात करें तो उसमें भी बहुत अच्छे से हम नीतियाँ बना सकते हैं और रणनीतिक विकास के लिए भी रणनीति तैयार कर सकते हैं इन अगर ऐसा हमको डाटा मिल जाता है आर्थिक और सामाजिक कल्याण के लिए, ठीक है। तो ये हमारा ए ऑप्शन इसका सही हो जाता है। नेक्स्ट है कि 98 क्वेश्चन नंबर, इसमें समताप मंडल का अकस्मात या शीघ्र तापन तब सडन स्ट्रेटोस्फेरिक वार्मिंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो यह उत्तरी और दक्षिणी दोनों पर घटित होने वाला है, मतलब दोनों ध्रुवों पर घटित हो, घटित होने वाली घटना है। और सेकंड है कि इसका होना सामान्य समताप मंडल में ओजोन छिद्र बढ़ता है, तो ये गलत है, ये सेकंड वाला, इससे ओजोन छिद्र बढ़ता नहीं है। जो ये समताप मंडल का अकस्मात या शीघ्र तापन होता है, इससे ओजोन छिद्र कम होता है या बिल्कुल नहीं रह जाता है। ये बसंत ऋतु के समय जो ये सिचुएशन अगर होती है तो उस समय जो है ओजोन छिद्र बिल्कुल ना के बराबर रह जाता है या तो बिल्कुल समाप्त हो जाता है, ठीक है। तो ये गलत हो गया। और ये दक्षिणी और उत्तरी दोनों ध्रुवों पर होता है। उत्तरी ध्रुवों पर ये परिघटना बहुत मतलब ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलती है और ध्रुव जो दक्षिणी ध्रुव है उसमें कम मात्रा में होती है, ये कह सकते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा सही हो गया, तो हमारा इसमें ए ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है, ए ऑप्शन हमारा सही है। नेक्स्ट है कि हाल ही में सुर्खियों में रहे निधि प्रयास कार्यक्रम का उद्देश्य है। तो फर्स्ट है कि युवाओं में उद्यमिता एवं नवाचार को बढ़ावा देना। सेकंड है कि प्रत्येक जिले में समर्पित कोविड नाइन्टीन अस्पताल स्थापित करना। सी है कि आशा कार्यकर्ताओं को तपेदिक से लड़ने के लिए प्रशिक्षित करना। डी है कि स्कूली छात्रों को सैनिटरी नैपकिन उपलब्ध कराना। तो देखो इसमें जो ए ऑप्शन सही है, युवा युवाओं में उद्यमिता और नवाचार को बढ़ावा देने के लिए ये पोर्टल मतलब ये लॉन्च किया गया निधि प्रयास, ठीक है। तो इसके बारे में ये बात करता है। इसका कारण क्या है कि जो ये साइंस एंड टेक विभाग है, ठीक है, साइंस एंड टेक मंत्रालय के अंतर्गत साइंस एंड टेक विभाग है उद्यमिता मंत्रालय के अंतर्गत, तो उसी के अंतर्गत ये चालू किया गया है ताकि जो युवा हैं उनको उद्यम बनाया जाए और उनमें नवाचारी शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए ताकि उनको रोज़गार प्राप्त करने में कोई दिक्कत ना हो और मतलब उनको प्रोडक्टिव बनाया जा सके। क्योंकि हमारे यहाँ इंडिया में इस समय जो मैन पावर है वो बहुत मात्रा में है, लेकिन अनस्किल्ड लेबर है, तो उनको स्किल्ड बनाने के लिए ये कार्यक्रम चलाए जाते हैं, ठीक है, ताकि हमारी प्रोडक्टिविटी और ज़्यादा निकल कर आए। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट है संघ संघ द्वारा किसी विदेशी राज्य क्षेत्र का निस्तारण कार्यकारी कार्रवाई द्वारा किया जा सकता है। सेकेंड है कि भारत और विदेशी राज्यों के बीच सीमा विवादों के निपटारे के लिए संविधान संशोधन अधिनियम की आवश्यकता होती है। थर्ड है कि अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन के अंतर्गत विदेशी क्षेत्रों को अधिग्रहण और प्रवेश साधारण विधियों विधायी प्रक्रियाओं द्वारा किया जा सकता है। तो देखो ये जो कहा गया है, तो देखो थर्ड वाला तो हमारा सही है, लेकिन जो कहा गया है ये मतलब भारतीय भारत और विदेशी राज्य के बीच सीमा विवादों के निपटारे के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है, तो नहीं, इसकी आवश्यकता नहीं होती है। और फर्स्ट में जो कहा गया है कि संघ द्वारा किसी विदेशी राज्य क्षेत्र का निस्तारण कार्यकारी कार्रवाई कार्यकारी कार्रवाई द्वारा किया जा सकता है, तो ये गलत है, ये संविधान संशोधन द्वारा ही किया जा सकता है, जो ये संघ द्वारा संघ की किसी विदेशी राज्य के निस्तारण की जो बात करता है, क्योंकि ये आपको देखने को मिलेगा नौवां संविधान संशोधन भी इसी के लिए किया गया था और सौवां संविधान भी इसी के लिए किया गया था, जो वेस्ट बंगाल को कुछ क्षेत्र जो दिए गए थे, ठीक है, और कुछ क्षेत्र लिए गए थे उसके लिए संविधान संशोधन किया गया था। तो ये आप लोग प्रेजेंट का उदाहरण भी देख सकते हैं। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही हो गया, तो हमारा थर्ड स्टेटमेंट सही है, तो बी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है, केवल तीन।
तो हमने यहाँ हंड्रेड क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं, ठीक है, मतलब फिफ्टी क्वेश्चन आज पूरे हो गए हैं। तो ये हमारी थर्टी थ्री टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ पे, ठीक है, थर्टी थर्टी टू कंप्लीट हो चुके हैं। कल आपको थर्टी टू का जो है थर्टी थ्री का फर्स्ट पार्ट मिल जाएगा और परसों मिल जाएगा थर्टी फोर थ्री का सेकेंड पार्ट, ठीक है। और इसके थर्टी फाइव तो हम बहुत जल्दी पूरे कर लेंगे, उसके बाद भी लॉन्च कर दी है थर्टी सेवन, थर्टी सिक्स और थर्टी सेवन भी टेस्ट हो चुके हैं। तो मैं जितने भी ये vision कराएगा टेस्ट, सारे टेस्ट मैं आप लोगों को सॉल्व करवा दूंगा। और आप लोगों को अगर चाहिए उसका इनसाइड का भी टेस्ट चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उसका भी वीडियो बना दूंगा। लेकिन आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना पड़ेगा, अगर आप लोगों की मेजोरिटी होगी तो मैं ज़रूर उसको भी मतलब उसका भी सोल्यूशन करा दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। और अगर पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो आप लोग ऐसा कीजिए, नीचे टेलीग्राम लिंक है, वहाँ से डाउनलोड करके एक बार एक नज़र में देख लेना उसके, ताकि आपको अच्छी जो है अंडरस्टैंडिंग हो जाए और अच्छे से आप एग्ज़ाम को क्वेश्चन को टैकल कर पाएँ एग्ज़ाम हॉल में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।